नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर दिल्ली शराब घोटाला से जुड़ी हुई सामने आ रही है। आपको बता दें कि बीआरएस नेता के कविता को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। के कविता को अंतरिम जो जमानत मिली थी उसकी याचिका खारिज कर दी गई है कोर्ट के तरफ से, जिसके बाद के कविता की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। और क्या कुछ है अपडेट शराब घोटाला से जुड़ा हुआ है, इस खबर पर तमाम जानकारी के साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. K Kavitha की याचिका तो खारिज हो।
देखिए, केजरीवाल को अभी इमीडिएटली दो बुरी खबरें मिली हैं। एक के कविता का मसला है और दूसरा इनके ही एमएलए, इनके ही एक पूर्व मंत्री, दिल्ली के पूर्व मंत्री ने एक रिट पिटीशन दायर किया है जिसे हाईकोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है, जिसकी सुनवाई 10 तारीख को होगी। तो केजरीवाल के लिए दोनों तरफ से दिक्कत है, क्योंकि के कविता के केस में जिस हिसाब से इनके इंटरिम बेल को रिजेक्ट किया गया है और जो बातें वहां पे कही गई है वो ये बता रहा है कि आगे आने वाले समय में केजरीवाल इसी कोर्ट के अंदर, इसी जज के सामने जब वो पेश होंगे तो उनको भी बेल मिलने वाला बिल्कुल नहीं है। तो इसकी डिटेल मैं दूंगा भाई कोर्ट में क्या हुआ, अभिषेक मनु सिंघवी स्वयं पहुंचे थे, वो क्या कह रहे हैं उसके ऊपर हम बातचीत करेंगे। लेकिन मसला वो को वारंटो रिट पिटीशन जो डाला गया है, को वारंटो रिट पिटीशन जो है वो क्या है, वो दरअसल कानून के हिसाब से ये आप कोर्ट में कोई आदमी रिट डालता है, वो ये कहता है कि फला व्यक्ति उस पोस्ट के ऊपर किस आधार पे है, क्या वो उसके लायक है, क्या वो अधिकृत है, और ये उस व्यक्ति को साबित करना होता है कि अगर को वारंटो रिट पेश जारी कर दिया जाता है तो उस व्यक्ति को बताना होगा। तो ये जो है पिछले दो जो पीआईएल थे कि जेल से कैसे चलेगी सरकार, कानून का उल्लंघन, जिसको कोर्ट ने ये कह के हटा दिया कि जो पर्सनल इंटरेस्ट है वो राष्ट्रीय हित के ऊपर नहीं होना चाहिए। मतलब एक तरीके से केजरीवाल को फटकार लगाई कि तुम बहुत ही सेल्फिश बन गए हो, तुम सारी मर्यादाओं को तोड़ चुके हो और नेशनल पूरे देश का जो है मजाक उड़ रहा है। तो ये लेकिन साथ में कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने ये भी कह दिया कि ये मामला जुडिशरी का नहीं है, आर्टिकल 356 लगाना, इसको हटाना, ये काम जो है एलजी का है और केंद्र सरकार का है, राष्ट्रपति का है। लेकिन ये मसला तो अलग है। अगर ये 10 तारीख को ये केस जो है कोर्ट इसको सुनता है और रिट जो है जारी कर देता है, तो फिर केजरीवाल को बताना पड़ेगा कि जेल के अंदर से वो कैसे अपने दायित्व को जो है वो निर्वाह कर रहा है। तो एक बड़ी मुसीबत, क्योंकि फिर तो बहुत सारे सवाल उठेंगे कि भाई फाइल कैसे साइन करोगे, मीटिंग कैसे करोगे, तुम क्या जेल में बहुत सारी चीजें, तो वो एक बड़ी मुसीबत जो है वो होगी।
बहुत सारी चीजें।
तो ये एक नया मसला आया है। ये के कविता के केस में क्या हुआ, मैं बार बार कहता हूं, ये सब प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े बहादुर बनते हैं कि कोई सबूत नहीं है, कोई कुछ नहीं है, क्या है नहीं है। अभिषेक मनु सिंघवी ने क्या कहा वहां? अभिषेक मनु सिंघवी अंतरिम जमानत इसलिए मांग रहे थे, वो कह रहे थे कि देखिए के कविता एक महिला है, इसका एक बेटा है, बच्चे का बच्चे का एग्जाम चल रहा है, तो माय लॉर्ड आप समझिए कि कितना जो है वहाँ पे उसको प्रेशर होगा कि उसकी बात जो है वो गिरफ्तार हो गई है और एग्जाम भी देना है, तो इसलिए इमोशनल सपोर्ट देना है बच्चे को, इसलिए इनको जमानत दी जाए। क्या हुआ भाई, आपको तो बोलना चाहिए। और जब हम लोग ये चीज रिकॉर्ड कर रहे हैं तो मालूम चल रहा है कि ये जो आतिशी ने जो दो नाम और बताया था, किसका, देखिए खेल क्या चल रहा है कि पहले ये लोग पकड़े गए, शराब माफिया ने नाम बताया मनीष सिसोदिया का, तो मनीष सिसोदिया आ गए, केजरीवाल आ गए, केजरीवाल ने नाम बता दिया सौरभ भारद्वाज और आतिशी का कि विजय नायर उससे डील करता है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आतिशी मार्लेना ने बता दिया कि नहीं हम दोनों ही नहीं और भी दो लोग हैं, इसमें जो है आगे बुलाया जाएगा दुर्गेश पाठक को भी और चड्डा को भी। चड्डा तो विदेश भागा हुआ है। और अभी अभी जो है breaking news ये है कि दुर्गेश पाठक को बाकायदा समन भेज दिया गया है। दुर्गेश पाठक को समन भेज दिया गया है, उसको पूछताछ के लिए बुलाया है। अब मैं आपको बता दूं कि दुर्गेश पाठक ये भी केजरीवाल का बहुत ही नज़दीकी व्यक्ति है और जो हमारी यादाश्त अगर सही है तो ये जो छापेमारी चल रही थी तो मारवा के यहाँ, ये इंडो स्पिरिट वाले के यहाँ जब ये छापेमारी चल रही थी तो दुर्गेश पाठक उसके घर में पकड़ा गया था। तो ये सारी चीज़ें कि ये किस तरीके से मुसीबत जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, तो ईडी की कार्रवाई रुक नहीं रही है। और ये इसलिए भी नहीं रुक रही है क्योंकि आपको कोर्ट के अंदर इस तरह के कुतर्क देने होते हैं। और इसीलिए जो ईडी की तरफ से कहा गया कि देखिए ये महिला ये कह रही है कि भाई इमोशनल सपोर्ट देना है बच्चों को, इसलिए हमको जमानत दे दीजिए, लेकिन इसके बारे में क्या खुलासा किया ईडी ने? My lady will have to decide the extent of her involvement and the material against her. I have forensic reports which shows how evidence was destroyed. She deleted evidence in her mobile phone. This was done on the date she was issued summon. There was no data in app like FaceTime. On March 11th, she said she will produce the phone on the next day, and the next date she produced 9 phones, but these were formatted. मतलब बड़ी शातिर महिला है। तो इस आधार पे आप देखिए, और ईडी ने कहा कि हम बहुत ही बड़े मेजर ब्रेक थ्रू के मुहाने पे खड़े हैं, इसलिए इनको बेल नहीं दिया जा सकता। तो ईडी सबूत दे रही है, ईडी इनको घेर रही है, और आप वहां बहाना कर रहे हो कि मेरे बच्चे की परीक्षा है।
हम्म। बच्चे के
अब ये सारी ये सारी कवायद तो चल रही है। और दूसरी तरफ समस्या क्या है आम आदमी पार्टी और केजरीवाल की, कि कल सुनीता भाभी को नहीं बुलाया गया।
हम्म।
क्यों नहीं बुलाया गया? क्योंकि वहां पे 200-250 लोग थे, भीड़ जुट ही नहीं पाई।
भीड़ नहीं जुट पाई।
ये इतना ताम झाम, और आज से इन लोगों ने एक नया कोई मिशन लॉन्च किया है कि जेल का जवाब जो है वोट से देंगे। भाई जेल का जवाब वोट से कैसे दोगे, क्या करोगे? तुम्हारे पास देने के लिए है क्या? लोग हैं नहीं, कार्यकर्ता है नहीं, तुम्हारे पीछे कोई ख... आप टोटली एक्सपोज हो गए हो। आप मीडिया के जरिए आप प्रपंच कर रहे हो, अफवाह फैला रहे हो, ये सब काम में आप लगे हुए हो, लेकिन आपको तो ये जो आपके खिलाफ इस घोटाले में जो सबूत और साक्ष्य पेश किए जा रहे हैं उसका तो कम से कम आपको ध्यान देना पड़ेगा।
हम्म।
आप इस तरीके से पब्लिक को बेवकूफ़ बना करके राजनीति तो कर नहीं सकते।
हम्म।
और उसमें एक और भी खबर आ रही है कि उसमें आपस में ही ये लोग आपस में लड़ झगड़ रहे हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुआ तो बीच में गोपाल राय बैठे हुए हैं, तो पहले जिसने शुरू किया उसने कह दिया कि भाई अब संजय सिंह जवाब देंगे, तो बीच में जो है वो गोपाल राय बिल्कुल वो परेशान हो गए कि भाई हमको बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा। तो संजय सिंह ने कहा कि नहीं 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 तुम भी बोलो, आप भी बोलिए इसमें। तो फिर वो भी जो है वो आकर के अपना भाषण दे रहा है।
हम्म।
आतिशी को भेज दिया गया है भाई 3 दिन के लिए असम में। ये क्या चल रहा है पार्टी के अंदर? पार्टी टूट के कगार पे है, केजरीवाल को गिरफ्तार, कोई रिलीफ नहीं मिल रही है। आपके बाकी साथी जो इस पूरे घोटाले में थे, कोर्ट से उनको झटके पे झटका लग रहा है, कुछ और नए लोगों को बुलाया जा रहा है। दुर्गेश पाठक अब ये जाएगा, इससे पूछताछ की जाएगी, क्योंकि बहुत जगह इसके भी रोल जो है विजय नायर के साथ साथ दुर्गेश पाठक भी उगाही के काम में थे। इस तरह की जानकारी जो है कई सारे लोगों ने दी है।
और चड्ढा का नाम आया है तो उनको भी तो बुलाया जाएगा।
देख, चड्ढा तो अभी तो है ही नहीं हिंदुस्तान में, चड्ढा क्या करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन अभी दुर्गेश पाठक तो नप गए। अब ये जो है कि अभी उनके पीए से भी पूछताछ होगी, केजरीवाल का जो पीए है विभव, उससे भी पूछताछ होगी। तो कई सारा का सारा गैंग जो है ये फंसता हुआ नजर आ रहा है। मुझे लग रहा है कि जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है केजरीवाल की मुसीबत बढ़ती जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद से तमाम जानकारी के लिए। तो आज कोर्ट के तरफ से के कविता को बड़ा झटका लगा है और जो अंतरिम जमानत के लिए उन्होंने याचिका लगाई थी वो याचिका खारिज कर दी गई है। और इसके साथ ही दूसरी तरफ केजरीवाल की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं। जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे आम आदमी पार्टी की मुसीबतें लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV. कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं दिव्या, नमस्कार।